Equitas small finance bank दिग्गज बैंकों में से एक है। यदि आप अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो इस बैंक की ओर जा सकते हैं। यह बैंक आपको रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन करने की फैसिलिटी दे रहा है, जिसमें आपको किसी भी तरह का बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं होती। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको चेकबुक हो गया, एटीएम कार्ड हो गया, मोबाइल बैंकिंग हो गया, इंटरनेट बैंकिंग हो गया, यूपीआई से पैसे भेजना हो गया, एनईएफटी हो गया, आरटीजीएस हो गया, रिचार्ज करना हो गया, बिल पेमेंट करना हो गया, ऑनलाइन शॉपिंग करना हो गया, ये सभी फैसिलिटीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और इस अकाउंट को आप आसानी से डेली यूज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Equitas small finance bank में अपना एक zero balance saving account open करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और यहाँ पे जस्ट टाइप करेंगे Equitas Bank. जैसे आप इतना सर्च करेंगे, पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको सेल्फी सेविंग करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और इस अकाउंट को ओपनिंग करने का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप इजीली इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इस अकाउंट में आपको कई तरह की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी, जैसे कि इस अकाउंट को आप मात्र पाँच मिनट में वीडियो केवाईसी के माध्यम से इस अकाउंट को आधार कार्ड, पैन कार्ड की सहायता से ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि अन्य बैंकों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको किसी भी तरह का मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं देना होता। यहाँ पे आपको best zero balance saving account की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको वर्चुअल और फिजिकल दोनों तरह के Debit Card की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी। खाता खोलने के लिए ओपन सेल्फी savings पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है और इसके बाद आपसे लोकेशन की परमिशन मांगी जाएगी। तो then यहाँ पे आप परमिशन को अलो करेंगे और यहाँ पे आपको दो तरह के अकाउंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है रेगुलर वाला, तो जस्ट इस वाले ऑप्शन को चूज़ करेंगे और नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट टैब में आपको अपनी बेसिक्स डिटेल यहाँ पे एंटर करनी होगी, जिसके लिए आप अपना नाम यहाँ पे एंटर करेंगे और इसके बाद आपको अपना एक फ़ोटो यहाँ पे क्लिक करना होगा, जिसके लिए स्टार्ट कैमरा पर क्लिक करेंगे और अपना एक सेल्फी यहाँ पे ले लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट टैब पर क्लिक करेंगे। अब आपको कॉन्टैक्ट डिटेल में अपना ईमेल आईडी और अपना मोबाइल नंबर वो एंटर करना है, जो कि आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करेंगे। लोकेशन इन्फॉर्मेशन में अपना स्टेट, सिटी, ब्रांच यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये बेसिक्स डिटेल है जिनको आपको यहाँ पे एंटर कर लेनी है। जो भी आपकी नियरेस्ट ब्रांच होगी उसे सिलेक्ट करेंगे और then आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। आईडी प्रूफ डॉक्यूमेंट में आप अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे, अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करेंगे और then next button पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको टर्म्स ऑफ कंडीशन पेज आ जाता है। इसके बाद इन सभी टर्म्स ऑफ कंडीशन को एक बार रीड करेंगे और जनरेट आधार ओटीपी इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेज देगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आप एंटर करेंगे। वेरीफाई पैन करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो जस्ट आपको वेरीफाई पैन पर क्लिक करके अपने पैन की वेरिफिकेशन यहाँ पे देनी होगी। इसके बाद यहाँ पे आपको डन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी टर्म्स ऑफ कंडीशन है ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और आपके आधार कार्ड से ही आपकी बेसिक डिटेल उठा ली जाएगी। यहाँ पे यदि आपका कम्युनिकेशन सेम है और परमानेंट एड्रेस है सेम है तो यहाँ पे टिक मार्क करेंगे, और यदि आपका कम्युनिकेशन एड्रेस सही नहीं है तो आप नेक्स्ट यहाँ पे अपना address line one, address line two और address line number three, city, pin code, district, ये सभी सिलेक्ट यहाँ पे कर लेंगे। और इसके बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे पर्सनल डिटेल के अंदर आपको mother's name, father's name, marital status, occupation और ईयरली इनकम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे एंटर करेंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजेगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आप एंटर करेंगे, नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपको नॉमिनेशन डिटेल यहाँ पे एंटर करनी होगी। नॉमिनी चाहे तो आप बाद में भी ऐड करेंगे, इसके लिए आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। दोबारा से आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजेगा, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे। अब आपको इस अकाउंट का यहाँ पे account number, customer ID, IFSC code देखने को मिल जाएगा। अब आपको इस अकाउंट की फुल केवाईसी करनी होगी। केवाईसी करने के लिए have you physical PAN card, proceed to video KYC, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको जस्ट क्या करना है, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। वीडियो केवाईसी करने के लिए आपके पास में पैन कार्ड का होना ज़रूरी है और वाइट पेपर का होना ज़रूरी है और बैकग्राउंड है वो प्लेन होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे गेट रेडी टू केवाईसी इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अपनी लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ कर लेंगे और देन प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। कंफर्म करने के लिए यहाँ पे येस क्लिक करेंगे। आपके पास पैन कार्ड है, यदि आप चेकबुक लेना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे। यदि आप Debit Card लेना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। अपनी लोकेशन, कैमरा और माइक्रोफोन की परमिशन को अलो करेंगे। इसके बाद Equitas small finance bank के एक एग्जीक्यूटिव आपसे जुड़ जाएंगे और देन यहाँ से आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनको आपको सही सही बता देना है और देन यहाँ पे आपकी मात्र दो से तीन मिनट में आपकी केवाईसी यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाती है। केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपका अकाउंट दो से तीन दिनों में आपका अकाउंट यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आप आसानी से Equitas small finance bank में अपना एक zero balance saving account open कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर देना। आपके मन में कोई भी सवाल है, कुछ भी पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा।